Hello everyone, welcome online study IQ GK. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मानव कंकाल तंत्र से संबंधित महत्वपूर्ण 35 प्रश्न। दोस्तों जितने भी मैंने प्रश्न लिए हैं सारे प्रश्न सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट लिए हैं आपके एग्जाम के लिए। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक वयस्क मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियाँ होती है? तो एक वयस्क मनुष्य के शरीर में कुल 206 हड्डियाँ होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? जो नवजात शिशु होता है उसमें हड्डियों की जो संख्या है लगभग 300 होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, मानव शरीर की सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी अस्थि है यानी जो हड्डी है वो है। तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी है वो है स्टेपीज, जो कि मध्य कर्ण जो कि कान में पाई जाती है। और सबसे जो बड़ी अस्थि है वो है फीमर, जो कि जांघ में पाई जाती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थियों को मांसपेशियों से आपस में कौन जोड़ता है? तो अस्थियों को मांसपेशियों से आपस में जोड़ता है कुंडरा, जो टेंडन है ये जोड़ता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डी को परस्पर कौन जोड़ता है? जो हड्डी है इसे परस्पर कौन जोड़ता है? तो हड्डी को जोड़ता है स्नायु, यानी जो लिगामेंट है ये जोड़ता है हड्डी को परस्पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा लवण मानव हड्डी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? जो कैल्शियम फास्फेट है ये लवण जो मानव हड्डी में सर्वाधिक मात्रा के अंदर पाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, कौन सा तत्व मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? जो ऑक्सीजन है ये मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। ऑक्सीजन जो तत्व है ये मानव शरीर के अंदर 65% ये, ये पाया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती है? मनुष्य की खोपड़ी में कुल 29 जो हड्डियां है ये होती है। जो 8 हड्डियां हैं ये कपाल में होती है, 14 हड्डी चेहरे में होती है, 6 हड्डी कान में होती है और जो एक हड्डी है वो जीभ के नीचे गले में होती है। जो कुल मिलाकर मनुष्य की खोपड़ी में जो 29 हड्डियां हैं ये होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों की कुल संख्या कितनी होती है? मनुष्य के शरीर में कुल जो पसलियों की संख्या है वो 24 होती है, यानी 12 जोड़ी पसलियाँ है वो पाई जाती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जो मनुष्य के शरीर में पसलियों की जो संख्या है ये कितनी है? 24 है और हमारे शरीर में जो 12 जोड़ी पसलियाँ है ये पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्यूमरस अस्थि है ये कहाँ पाई जाती है? जो ह्यूमरस जो अस्थि है ये पाई जाती है ऊपरी भुजा में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिबुला एवं टीबिया नामक जो हड्डी है ये किसमें पाई जाती है? तो फिबुला और जो टीबिया नामक जो हड्डी है ये पाई जाती है टांग में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, बुढ़ापा में मनुष्य की जो हड्डियां हैं वो क्यों कमज़ोर हो जाती है? तो बुढ़ापा में मनुष्य की जो हड्डियां हैं कैल्शियम की कमी से कमज़ोर हो जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कैल्शियम की कमी से मनुष्य की जो हड्डियां हैं बुढ़ापा में कमज़ोर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में जो कितने दांत है वो दो बार निकलते हैं? तो मनुष्य में जो बीस दांत है ये दो बार निकलते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, मानव शरीर में कितनी मांसपेशियां पाई जाती है? तो मानव शरीर में छह सौ उनचालीस जो मांसपेशियां है ये पाई जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, सेल क्रिया में ऑर्थोप्लास्टी है ये क्या है? तो सेल क्रिया में जो ऑर्थोप्लास्टी है ये है कुल्ले के जोड़े का प्रतिस्थापन, यानी जो हिप जॉइंट रिप्लेसमेंट है इसे ही जो ऑर्थोप्लास्टी है ये कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? जो ऑस्टियोलॉजी है ये हड्डियों का अध्ययन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, अस्थियों एवं दांतों के निर्माण के लिए किनकी आवश्यकता होती है? अस्थियों एवं दांतों के निर्माण के लिए कैल्शियम और जो फास्फोरस है इसकी आवश्यकता होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, नाखून काटते समय दर्द नहीं होता क्योंकि नाखून क्या है, मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने रहते हैं जिसमें रक्त संचरण है वो नहीं होता है, जो ब्लड सर्कुलेशन है ये नहीं होता है, इसी कारण से नाखून काटते समय है वो दर्द नहीं होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, कॉन्ड्रोसाइट्स पाए जाते हैं, जो कॉन्ड्रोसाइट्स है ये पाए जाते हैं उपास्थि में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, ओडोंटोलॉजी किसका अध्ययन है? जो ओडोंटोलॉजी है ये दांतों का अध्ययन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ होती है? तो मानव शरीर में सबसे जो मजबूत मांसपेशियां है ये होती है जबड़े में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, ऑस्टोसाइट पाए जाते हैं, जो ऑस्टोसाइट है ये पाए जाते हैं बोन में यानी हड्डी में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, एक वयस्क मनुष्य के कशेरुदंड या रीढ़ की हड्डी में कितनी हड्डियां होती है? तो एक वयस्क मनुष्य के कशेरुदंड या फिर रीढ़ की हड्डी में तैंतीस हड्डियां होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओसिन नामक जो प्रोटीन है ये किसमें पाया जाता है? तो ओसिन नामक जो प्रोटीन है ये अस्थियों में पाया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, घुटने की हड्डी को किस नाम से जाना जाता है? जो घुटने की हड्डी है इसे पटेला के नाम से जाना जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो मानव शरीर का जो सबसे कठोर पदार्थ है वो है दंतवल्क यानी एनामेल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, दांतों का बाहरी आवरण जो एनामेल है ये किसका बना होता है? तो दांतों का जो बाहरी आवरण जो एनामेल है ये बना होता है कैल्शियम फास्फेट का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, अल्ना नामक जो हड्डी है ये कहाँ पाई जाती है? जो अल्ना नामक हड्डी है ये पाई जाती है भुजा में, तो उसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, मानव मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? जो मानव का जो मस्तिष्क है ये लगभग 1350 से 1400 ग्राम का होता है, तो उसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं है वो बनती है? तो मानव के जो दीर्घ अस्थि अंग है इसमें लसिका कोशिका है ये बनती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, मानव हड्डी का मुख्य घटक क्या है? जो मानव हड्डी है इसका मुख्य घटक क्या है? कैल्शियम, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। मानव हड्डी का मुख्य घटक क्या है? कैल्शियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूस्टोकी जो नलिका है मानव शरीर के किस भाग में अवस्थित है? जो यूस्टोकी नलिका है ये मानव शरीर के कान में अवस्थित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, अक्षय कंकाल में कितनी हड्डियां होती है? जो अक्षय कंकाल है इसमें 80 हड्डियां होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, उपांगीय कंकाल में कितनी हड्डियां होती है? जो अक्षय कंकाल है इसमें 80 हड्डियां होती है और उपांगीय कंकाल में 126 हड्डियां होती है। कुल मिलाकर कितनी हड्डियां होती है? मानव शरीर में 206 हड्डियां होती है। तो उपांगीय कंकाल में 126 हड्डियां होती है और अक्षय कंकाल में 80 हड्डियां होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होती है? तो जो लैक्टिक अम्ल है ये मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य की जो थकान है महसूस होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों एक प्रश्न आपके लिए है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, मनुष्य में कितने जो दांत है वो दो बार निकलते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से एक आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।